श्री रामचरित मानस को फार दिया गया। कुछ नया नहीं हुआ। गंथों को नश्र करना जालिमों और बेवकूफों दोनों के लिए जरूरी हो जाता है। सन 1199 में बख्तियार खिलजी ने नालंदा कैसे फूका था ये गूगल कर लीजिएगा। एक ढूणेंगे सो कहानिया मिलेंगी जहां लोग तीर, तलवार, तोप और बारूद से नहीं किताबों से घबरा गए। इस बार निशाने पर हैं गोस्वामी बाबा तुलसी दास। क्यूं? क्यूंकि उन्होंने श्री रामचरित मानस में लिख दिया धोल, गमार, सूद्र, पसुनारी, सकल तालना के अधिकारी। दलितों और महिलाओं का घोर अपमान कर दिया बाबा ने और अपमान हुआ है, ये समझने में हमको 400 साल लग गए। बड़ा लेट रियक्शन आया, धक्का 400 साल पहले दिया, गिरे अब। मैं बाबा तुलसी दास में अटूट धालू की तरह नहीं, एक राइटर की तरह एप्रोश करूँगा और आपको बताऊंगा कि क्या उन्होंने ये चौपाई लिखकर गलत किया। अब बाबा होते तो मेरी जरूरत नहीं थी, सोशल मेरिया से लेकर प्रेस कॉन्फरेंस और प्राइम टाइम तक हर जगे अपनी सफाई खुद पेश कर देते और बात साफ हो जाती, लेकिन बाबा सशरीर है नहीं, इसलिए मुझे ही बोलना पड़ेगा, सिर्फ दो मिनट मुझे गौर से सुनिएगा, धोल गमार का पूरा सच आपके सामने आ जाएगा। उपर वाला रॉंग हो सकता है, लेकिन डॉंग कभी रॉंग नहीं होता, बशपन में तहल का फिल्म देखी थी, जिसमें अमरीश पूरी साहब ये डायलॉग बोलते हैं, तो क्या फिल्म के राइटर्स कहना चाह रहे थे, कि डॉंग सचमुच उपर वाले से बड़ा है, नहीं भाई, ये तो एक विलन ने बोला, और विल श्री रामचरित मानस में खलनायक समुद्र के विचार, बाबा तुलसी दास के विचार कैसे हो गए? श्री रामचरित मानस एक प्रबंध महा काव्य है, जैसे नौवल या फिल्मे होती है, प्रबंध साहित्य वो है जिसकी कहानी में एक स्टार्ट हो, एक मिडल हो और एक और उसमें जो कैरेक्टर जैसा है, उसके डायलॉक्स वैसे ही हूँ, यानि हीरो सही बात करे और विलन गलत, धोल, गमार, सूद्र, पसुनारी, सकल तालना के अधिकारी, इस चौपाई को या इस डायलॉक को संदर्व और प्रसंग के साथ, रफरेंस टू कॉंटेक्स के सा समझेंगे, तभी बात समझ में आईगी, सीन देखिए पहले, शिरी राम तीन दिन तक समुद्र से विंती करते रहे, मुझे लंका जाने का मार्व देदो भाई, मेरी पत्नी के प्रान संकट में है, समुद्र ऐसा एहंकारी के मार्व छोड़िये, उत्तर तक नहीं दिया, फिर शिरी राम को क्रोधा गया, उन्होंने चड़ाई प्रत्यंचा और कह दिया, कि मैं एहंकार के छाती में अग्नी बान गालने के लिए विवश हूँ, भय बिन होई न प्रीत, बात तो सच है, समुद्र का एहंकार तूट गया, और वो मनियों, रतनों, सहित, त्राह त् मेरे, गगन समीर अनल जल धरनी, इनकई नाथ सहज जड करनी, प्रभु भल कीन मोह सिख दीनी, मर जादा पुनि तुमरी कीनी, धोल गमार सूद्र पसु नारी, सकल तालना के अधिकारी, समझाता हूँ, क्या कहा समुद्र ने, हे प्रभु मुझे चमा कर दीजे, आकाश धरती और वायू की तरह जल भी जड है, मैं भी जड हूँ, मुझे में सोचने समझने की शक्ति नहीं है, प्रभु आपने मुझे अपनी बनाई हुई मर्यादा की शिक्षा दी, आप मर्यादा पुरशोत्तम है, इसलिए अब मेरी बुद्धी जागरत हो गई है, समुद्र यानि अशक्षत ग्रामीड, अब गमार कोई गाली नहीं है जो हम आज बानते हैं, जो गाओं में रहे वो गमार, ये सिर्फ ग्रामीड का अवधी रूप है, सूद्र यानि कर्म के अधार पर विभाजत समाज में चौथे तपके के फोर्थ क्लास, चतुर्थ वन के लोग, इनका आज के शड्यूल कास्ट से कोई कनेक्शन नहीं है, ये बाबा साहब अंबेड कर भी मानते थे, तो शूद्र SC, ST या OBC को नहीं कहा गया है, ये ध्यान में रखिएगा, आगे समुद्र कहता है पशु, यानि मनुष्य को छोड़ कर सभी जीव जन्तु और नारी, जि इन सबको ये शिक्षा मिलनी चाहिए, जो आपने मुझे दी, समुद्र के ऐसे विनीत वचन सुनकर शिरी राम उसे च्छमा कर देते हैं, और फिर समुद्र के ही परामर्ष से नल और नील समुद्र पर संसार का सबसे प्राचीन सेतु बना देते हैं, जिनके पत्थर यतिह और शत प्रतिशत 100% समुद्र के हैं, और किसी भी एंगल से गलत नहीं है, जरूरत है सिर्फ खुले और साफ मन से एनलाइज करने की, सोचने की, समझने की, गोसवमी बाबा तुलसी दास दलित विरोधी होते, तो क्या निशाद राज, केवट और शबरी को रामायल में सहन नायकों की भूमिका देते, अंगिनत चौपाईयों में उनकी प्रशंसा करते, और यदि वो नारी विरोधी होते, नारी कहा मैंने, ध्यान दीजेगा, और अशा करता हूँ, अब तक आप भी अपने आस पास के सम्मानित महिलाओं को और त कहना छोड़ चुके होंगे, जो उनको इतना सम्मान देते, जितना दिया है, राम चरित मानस या किसी भी गरंथ को जला कर आप बखतियार खिल जी की टीम में शामिल होना चाहते हैं, तो आपकी मर्जी, वरना सच तो ये है कि कुछ पन्ने जलाने से, ना राम की महिमा जलाई जा सकती है, ना तुलसी का ते